आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ मिर्च की बहुत ही सिंपल सी recipe. ये सिंपल ज़रूर है बट आपके खाने के जायके को कई गुना बढ़ा देगा। आप कोई भी बोरिंग सा खाना खा रहे हो, कभी-कभी ऐसा हो ही जाता है घर पर बहुत ही सादा सा खाना बना होता है, तो ये उस खाने को भी चार चाँद लगा देगी। मैं उसके पहले भी आपके साथ मिर्च की recipe शेयर कर चुकी हूँ, दही वाली मिर्च की recipe. आज मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल recipe शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ली है मोटी वाली मिर्च। मोटी वाली मिर्च मैंने इसलिए ली है क्योंकि ये तीखी ज़्यादा नहीं होती है, तो मोटी मिर्च के साथ ही ये अच्छी लगती है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि इन मिर्च में आपको चीरा लगा लेना है। ये देखिए, इस तरह से ऊपर से ले जाते हुए नीचे तक आपको सभी मिर्च में चीरे लगा लेना है। तो मैंने सभी मिर्च में चीरा लगा लिया है। अब इसका जो बीच का पार्ट है, यानी कि चीरा लगाने के बाद जो अंदर का पार्ट है, उसमें आपको नमक भरना है। तो आप नमक चाहे तो नमक की डिब्बी से या चम्मच की मदद से या हाथों से, जैसा आपको बन जाता है उस तरह से आप नमक भर सकते हैं। नमक आपको बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, थोड़ा-थोड़ा ही भरना है। तो इस तरह से मैंने थोड़ा नमक डाला, आप चाहे तो हाथों की मदद से इसको फैला भी सकते हैं नमक को। तो इस तरह से थोड़ा नमक डालिए और चारों तरफ आप इसको हाथों से फैला दीजिए। अगर डिब्बी से भर रहे हैं तो सभी जगह अपने आप ही नमक अच्छे से लग जाता है। तो देखिए, मैंने सभी मिर्च में नमक भर करके तैयार कर लिया है। अब चलते हैं हम अपने अगले स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर मैंने गैस में रखी है एक मोटे तल वाली कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे तेल। तो हम मिर्च में थोड़ा ज़्यादा तेल डालेंगे क्योंकि इनको हम फ्राई करने वाले हैं। तो आप वो जो तेल है बचेगा वो बाद में आप यूज कर सकते हैं इसको। तो हम ज़्यादा तेल इसमें ऐड कर लेते हैं और तेल को हम खूब अच्छे से गर्म होने देते हैं, यानी कि तेल में बिल्कुल झा झार आने लगे, ऊपर हीट निकलने लगे, तब तक आपको गर्म करने देना। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग। और हींग डालने के बाद अब हम सारी मिर्च को तेल में डाल देंगे। हींग से मिर्च में बहुत बढ़िया खुशबू आ जाती है और जो नुकसान करती है मिर्च वो भी नहीं करती है। हींग फ़ायदेमंद होती है, इसलिए हम थोड़ा सा यहाँ पर हींग भी डाल रहे हैं। तो हम सभी मिर्च को डाल देंगे। अब हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम। मीडियम फ्लेम पर आपको इन मिर्च को तलना है। तो आपको इनको मीडियम फ्लेम तक पर तब तक तलना है जब तक कि इनमें थोड़ी सी ब्राउननेस ना आ जाए और इनकी स्किन जो है ना एकदम से धीरे धीरे सिकुड़ती जाएगी। अब एकदम फ्रेश स्किन दिख रही है ना, तो धीरे धीरे एकदम जब फ्राई होगी मिर्च तो सिकुड़ जाएगी इनकी स्किन, आप देख सकते हैं। इसी तरह से हम इनको चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो करीब दो मिनट लगेंगे इनको फ्राई होने में और इनमें हल्की सी लालामी आ जाएगी, तो तब समझ लीजिएगा कि मिर्च आपकी अच्छे से फ्राई हो गई है। फ्राई करने से जो मिर्च का तीखापन है कुछ परसेंट तक कम भी हो जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है।
तो लीजिए, हमने मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं हल्की हल्की मिर्च में लालामी आ गई है और इसका साइज़ भी थोड़ा सा कम हो गया है। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं। तो हम स्पैचुला की मदद से इसको दबाते हुए निकालेंगे इस तरह से, ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। तो इस तरह से तली हुई मिर्च बहुत ही टेस्टी लगती है। आ, आप दाल चावल बनाएं या बैंगन का भरता बनाएं, किसी भी recipe के साथ आप जो भी घर पर नॉर्मल खाना बनाएं उसके साथ ये मिर्च साइड में तल लीजिए और अचार की जगह इस मिर्च को खाइए, बहुत ही टेस्टी खाने का स्वाद आता है। कभी-कभी बहुत बोरिंग खाना बनता है, एकदम सिंपल सी दाल बन गई तो आप उसके साथ ज़रूर इसको बना करके देखिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब ये जो तेल बचा है इसको आप फेंकिएगा मत, अगली recipe में यूज़ कर लीजिए। आप चाहे तो इसको छान करके रख भी सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा, क्योंकि ये तेल तीखा हो चुका है तो थोड़ा-थोड़ा डाल करके अदर recipe में आप यूज कर सकते हैं। तो लीजिए, हमारी गर्मा गर्म मिर्च तल करके तैयार हो गई हैं। इनको आप तल करके आराम से दो से तीन दिन के लिए रख सकते हैं और खाने के साथ आप इनको खाइए, खाने का जायका बढ़ाइए। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। फेसबुक पेज पर हमें फॉलो करें।